और आज बच्चों को छोड़ने के लिए आए हुए हैं अता भाई।
अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो ये मतलब गोचू गया, फिर फारूक आया। फारूक के जाने के बाद में अत्ताब भाई आ गए, जो पता है ना छुप छुप के ये वो रूम में मिलते हैं कभी कभार, जो कभी इनके सब्सक्राइबर बन जाते हैं तो कभी गोचू का दोस्त बन जाता है, तो कभी इनका ड्राइवर बन जाता है, तो कभी इनका भाई। तो इसने यही बोल के 10 बार रोना धोना डाला है ना कि मेरे बच्चों को स्कूल का मसला हो जाता है, गोचू जाता है, तो इसके लिए मैंने मेरे भाई फारूक को बुला के रखा है। तो फारूक जाने के बाद में ये ड्राइवर जब है काम करने के लिए, तो बच्चों के स्कूल के बहाने फारूक को क्यों रखा हुआ था? आप लोगों ने देखा होगा कस्टमर पे लेके जाने के लिए ये ड्राइवर काम आता है, और कहीं भी इसको गाड़ी के साथ में जाना होता है तो ये ड्राइवर काम आता है। तो स्कूल के लिए ये ड्राइवर क्यों नहीं काम आ सकता, आप लोग ये बताओ। तो मतलब इसने झूठ कहा था ना कि ये जो फारूक है ये बच्चों की स्कूल के वजह से बुलाया गया है और बाज़ार के वजह से कुछ ना कुछ सामान लेना देना हो उसके वजह से। भाई जितनी फैसिलिटी सितारा को मिलती है उतनी फैसिलिटी तो मुझे लगता है कि दुनिया में कोई आम बंदा है उनको भी नहीं मिलती कि हस्बैंड जाएगा तो कोई ना कोई उसको चाहिए बच्चे स्कूल छोड़ने के लिए, मार्केट करने के लिए, घर संभालने के लिए। हमारे भी हस्बैंड जाते हैं भाई, कहीं ना कहीं जाते रहते हैं, तो हम खुद हमारे काम करते हैं, हमें तो ऐसी फैसिलिटी की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम अपने आप को इतना मोहताज नहीं महसूस करते कि हमें हस्बैंड के जाने के बाद में कोई और मर्द की या कोई की भी ज़रूरत पड़े। हम इतने कमज़ोर तो नहीं है जितना कमज़ोर ये दिखाती है अपने आप को। जबकि सच्चाई क्या है, सच्चाई यही है कि ये पूरी रात कस्टमर पे रहती है, आधा दिन कस्टमर पे रहती है, तो इसके पास में टाइम नहीं होता बच्चों के लिए, घर के लिए, इसके लिए इसको किसी की ज़रूरत पड़ती है। बाकी जो ये जताती है ना वो है नहीं, और जो ये दिखाती है वो है नहीं। ये सारा के सारा है ना झूठ बोलती है अपना जो गंदा काम है ना उसको छुपाने के लिए। इस वीडियो में भी आप लोगों ने सुना होगा कि कह रही थी कि हम लोग पूरा दिन सोए पड़े रहे, अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी, अम्मी का सर दुख रहा था, अम्मी सोई थी, इसके लिए मुझे भी मौका मिल गया, मैं भी पूरा दिन सोई रही। अब भी जाके मैं सो के उठी हूँ, तो मैं शाम को व्लॉगिंग कर रही हूँ, जबकि इसके मुंह से आप लोगों को जरा सा भी ऐसा लग रहा था कि ये सो के उठ के आई है, बिल्कुल भी नहीं लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि इसने पूरा दिन व्लॉगिंग ही नहीं की है, क्योंकि ये होगी ही नहीं घर पे।
और रही बात अम्मी की, तो अम्मी को तो ये जो भी झूठ बोलने लगाएंगी, अम्मी तो झूठ बोलेंगी ही ना। अम्मी आई किस लिए भाई? अम्मी को झूठ बोलने के लिए तो बुलाया गया है, अम्मी को गलत काम में साथ देने के लिए तो बुलाया गया है। जब अम्मी सऊदी में बड़े बड़े गलत काम का साथ दे सकती है, यहाँ तो फिर भी वो सर पे तांडव कर रही है, तो यहाँ पे क्यों नहीं साथ देंगी वो। ने इसका थोबड़ा अगर गौर से देखा होगा ना, तो इसके थोबड़े से साफ नजर आ रहा था कि मेकअप रिमूव किया है इसने, है ना। मेकअप रिमूव किया हुआ थोबड़ा इसका दिख रहा था। और कह रही है कि मैं सो के उठ के आई हूँ। सितारा बेगम किसी और को उल्लू बनाइए, ठीक है। अम्मी की जो मैं झूठ की दास्तान अभी सुना रही थी, तो अम्मी को तो इतना अच्छा इसने झूठ बोलना सिखाया है, पता नहीं अम्मी ने इसको सिखाया है या इसने अम्मी को सिखाया है, क्योंकि कमेंट तो यही आते हैं कि अम्मी की ये मतलब कॉपी है। खैर हम उसके ऊपर नहीं जाते, अम्मी के ऊपर नहीं जाते, लेकिन अम्मी को इसने झूठ बोलना इतना अच्छा सिखाया है कि अम्मी खाना बना रही है और वो आके कह रही है कि मैं खाना बना रही हूँ, अम्मी चाय बना रही है। नहीं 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 नहीं, मैं कुछ नहीं करती हूँ, सब कुछ सितारा करती है। फिर सितारा ने कहा हाँ मैंने चाय बनाया था, अम्मी सिर्फ चमचा ही लाने आई है। बस कर दो, बस कर दो, कितना उल्लू बनाओगी पब्लिक को, कितना उल्लू बनाओगी सितारा, क्योंकि सभी को पता है कि तुमने अम्मी को बुलाया ही क्यों हो, क्यों बुलाया है। अब फारूक चला गया है तो अम्मी तो आए दिन किचन में झाड़ू पोता करते, कपड़े धोते नजर आएंगी और फिर इसी तरह से कुछ ना कुछ बहाना करके ये जता दोगी कि नहीं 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 अम्मी तो कुछ नहीं कर रही है, मैंने किया है, अम्मी तो सिर्फ चमचा हिलाने के लिए खड़ी है ना। एक बात देख के बड़ा अफसोस लगा, बड़ी ही अफसोस की बात थी कि इतने दिन तक के फारूक के हाथ का खाए और जैसे ही वो बंदा गया वैसे ही इनके अब्बू आके कह रहे हैं कि खाना थोड़ा तीखा बन रहा था तो थोड़ा फीका करना, फारूक बहुत तेज बनाता है। वाह भाई वाह, ये देखिए ये है इनकी असलियत, मुंह पे मुमानी पीठ पीछे। समझ गए आप लोग। हाँ तो ये लोग ऐसे, जब तक के इंसान सामने है ना उसकी तारीफ पे तारीफ, तारीफ पे तारीफ करते, जैसे ही इंसान गया उसकी बुराई करना चालू। अब इतने टाइम से वो आया मौसी बन के बच्चे संभाल रहा है, मार्केट ला रहा है, खाना बना रहा है, वो सब कुछ नहीं दिखा। जैसे ही वो गया कह दिए कि उसने खाना तेज बना रहा था तो थोड़ा फीका बनाना, मेरे ऊपर रहम करना। और अब्बू के जो मतलब एक्टिंग होती है वो भी बड़ी अच्छी होती है भाई। इतने साल तलक के अब्बू सऊदी में थे, इतनी रिस्पेक्ट मिली, इतने अच्छे से उनको संभाला गया, तब अब्बू कभी नहीं ऐसे छिचोरा, अच्छा छिचोरा नहीं बोलना चाहिए, सही है सही है, मतलब ऐसे मस्ती मजाक और उछलते कूदते कभी नहीं नज़र आए, हमेशा गुस्से में ही नज़र आए, जब भी नज़र आए गुस्से में नज़र आए। और यहाँ पे देखो इतने इतने से पिल्लू लोग के साथ में उछल कूद कर कर के खेल रहे हैं, इसको कहते हैं पैसा बोलता है। वहाँ पे जो सगे पोते पोती थे उनको मतलब ऐसे प्यार नहीं मिला, और यहाँ पे आके जो नवासे नवासी लगते हैं उनको इतना प्यार दिखावे के लिए देने की कोशिश की जा रही है, और इतना ज़्यादा मतलब उनके साथ में फ्रेंडली हुआ जा रहा है कि वो इतनी सी जो आयत है ना, वो कुछ पिलो वगैरह लेके अपने नाना के ऊपर हाथ उठा रही है, और मुस्तफ़ा को कह दिया गया कि वीडियो बनाओ। और एडिट करते टाइम पे भी सितारा को शर्म नहीं आई कि मैं ऐसा वीडियो कैसे डाल दूँ। खैर सितारा ही कहती है ना, जो करोगे वो बाद में मिलेगा। तो सितारा जो बड़ों से करवा रही है, कल यही तुम्हारी औलाद की औलादें तुम्हारे साथ में करेंगी। जैसा इज्जत देना तुम बड़ों के साथ में बच्चों को सिखाओगी ना, कल तुमको भी वैसी ही इज्जत मिलेंगी। बेचारी को ना ठीक से लगता है व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, लगता क्या है ही, ठीक से व्यूज़ नहीं आ रहे थे। खैर अम्मी आई थी तो वो भी अच्छे खासे व्यूज़ ली इसने, अम्मी के ऊपर मस्त डॉलर छापी है। अभी लगता है अम्मी भी बासी हो गई है पब्लिक के लिए, तो व्यू ठीक से नहीं आ रहे। तो आज इंडियन ब्लॉगरों के नाम ले लेके उनकी हिस्ट्री बताने की कोशिश कर रही है, ये थी वो थी, खार लिया था पहले, ये था वो था, मतलब ये जता रही है कि मैं बहुत ज़्यादा फॉलो करती हूँ उनको, बहुत ज़्यादा देखती हूँ। ये लालची औरत हमेशा अपने चैनल के फ़ायदे के लिए ही बात करती है, वरना कभी भी ये ऐसे कोई यूट्यूबर का नाम नहीं लेती है जो बहुत ज़्यादा मतलब मिलियन पे ना हो और अच्छा काम करता हो। ऐसे ही यूट्यूबर का कभी भी नाम नहीं लेती, हमेशा मिलियन वालों का नाम लेती है, ताकि इसके जो उनके फ़ैन है ना वो इसको सब्सक्राइब करे, इसको पसंद करे। लेकिन सितारा एक बात याद रखना, उन लोगों ने इज्जत बनाई है, उन लोगों ने व्लॉगिंग करने के बाद में इज्जत बनाई है और तुमने व्लॉगिंग के बाद में इज्जत गंवाई है, ठीक है। ये है तुम्हारे में और उन लोगों में फ़र्क। तो अपने आप को उन लोगों के साथ में जोड़ना एक तो बंद करो, और ये भी सोचना बंद करो कि उनके फ़ैन तुम्हारे फ़ैन बनेंगे। ना ना ना, जो गंदगी को पसंद करते हैं ना वो लोग तुम्हारे फ़ैन बनते हैं, ना कि जो लोग टैलेंट को पसंद करते हैं वो लोग तुम्हारे फ़ैन बनते हैं, ठीक है। और जो तुम बड़े बड़े डायलॉग मारती थी ना, मैं तो किसी के वीडियो नहीं देखती हूँ, मेरे पास तो टाइम नहीं होता, ये नहीं होता, वो नहीं होता, और उसके बाद में फिर तुमने आज जैसे हिस्ट्री बताई है तो भाई तुम्हारा झूठ पकड़ा गया है कि तुम हर एक वो बड़े बड़े ब्लॉगरों के, हर एक वो बड़े बड़े लोगों के वीडियो देखती हो, उनके यहाँ से तुम हर एक टाइटल, थंबनेल, डायलॉग और जो भी उनके जो चीज़ मतलब वायरल होती है वो चीज़ों को तुम फिर चुराती हो और उन चीज़ों को तुम कॉपी करती हो ताकि तुम्हारा भी वैसा नाम हो। लेकिन तुम कितनी भी कोशिश करती हो ना, तुम गरम तवे पे बैठ जाती हो, लेकिन तुम्हारा नाम नहीं होता, तुम्हारा नाम बदनाम होता है। और लख लानत है तुम्हारे ऊपर जो तुमने अपने नाम के आगे अपने अब्बू का नाम लगाया है, जो कि तुम्हारे साथ साथ उनका भी नाम खराब हो रहा है। समझ गई? लख लानती औरत हो तुम। और मासूम बच्चा मुस्तफ़ा जो बहुत बड़ा छिछोरा निकलेगा बड़ा होके, तो वो मासूम बच्चा पूछ रहा है कि आया सबसे पहला बैट से कब गिरी थी। भाई तू ये सब मत पूछ, तेरी मम्मा को ना ये सब नहीं पता बच्चों कब कब गिरे थे, कब बड़े हुए थे, कब स्कूल गए थे, कब कौन सा कपड़ा पहने थे, कब हंसे थे, कब रोए थे, ये सब मत पूछ। पहला बॉयफ्रेंड, पहली बार कब पकड़े गई थी, पहली बार रेड कब पड़ी थी, पहली बार तुमको अंदर कब किया गया था, पहली बार तुम मतलब फेमस कब हुई थी, मतलब पिक्चर और वीडियो से, ये सब पूछ। ये सब में तेरी मम्मा माहिर है। बच्चों में, घर गृहस्थी में, रिश्तेदारी में, इज्जत में, ये सब का कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। मासूम बच्चा। अम्मा की जो इज्जत कम हो रही है, मैंने जैसे कि बताया था ना, नवी नवी आई थी अम्मा, तो बड़ा ही ये अम्मा का, ये अम्मा की पसंद, अम्मा की चॉइस, अम्मा को ये पसंद नहीं वो पसंद नहीं करके जो डायलॉग मार रही थी, तो मैंने बताया था ना कि 4 दिन की चांदनी है फिर अंधेरी रात आएंगी। उसी तरह से इसने बताया था कि जब तक अम्मा ने ये कहा है जब तक कि मैं हूँ घर में नॉन वेज नहीं बनेगा, सिर्फ वेज बनेगा, तो अम्मा को नॉन वेज नहीं पसंद। लेकिन 2 दिन के अंदर अंदर सितारा ने अपना कंट्रोल खो बैठी और अब अम्मा नॉन वेज खा रही है। क्या हो गया सितारा, अम्मा को तो नहीं पसंद। अम्मा ने तो कहा था ना जितने दिन मैं यहाँ पे हूँ नॉन वेज नहीं बनेगा, कंट्रोल नहीं हुआ, अम्मा की इज्जत नहीं रखा। मैं अभी क्या पूछ रही हूँ, अम्मा की इज्जत इतना कब रखी है जो अब रखेंगी? ये तो सरेआम अम्मा को बेइज्जती करने के लिए तो बुलाई है और वही कर रही है ये। मैं नहीं कहती मगर दुनिया कहती है कि अम्मा डिजर्व भी तो यही करती है ना। खैर लास्ट में जो इसने भंकस की है ना कि फारूक गया है तो उसके लिए आपने कुछ किया नहीं है, ऐसे इसको कमेंट आ रहे थे, ठीक है, कमेंट आ रहे थे इसको। ये नहीं कहेंगी कि रिएक्शन वाले बोल रहे हैं, ये कहेंगी कि कमेंट आ रहे थे। चलो ठीक है, कमेंट ही कह के कम से कम जवाब तो दे देती है और रिप्लाई तो करती है हमारे जो जूते रहते हैं उनके। तो ये कमेंट आ रहा था इसको, ये कह रही है कमेंट, बाकी ये रिएक्शन वालों को जवाब दे रही है कि भाई इतनी गुलामी करके गया, इतनी इसके घर की टॉयलेट साफ़ किया, बच्चों की डायपर चेंज किया और उसको बदले में क्या मिला। तो ये कह रही है कि मैं जो करती हूँ अल्लाह जानता है, मैं जानती हूँ, मैं कुछ भी देती हूँ तो मैं शो ऑफ नहीं करती, मैं दिखावा नहीं करती। अच्छा इतनी अच्छी होती ना तू, तो जो तेरा भाई नदीम है ना उसके बच्चे को तो ज़रूरत है, तो वहाँ पे तू ज़रूर देती है। अगर तूने फारूक के लिए कुछ किया भी है, मोबाइल लेके दिया है, बाइक लेके दी है, या उसके घर का लाइट बिल भर दिया है, तो तूने कोई एहसान नहीं किया है। उसके बदले में उसने तेरे घर की गुलामी की है, तेरे घर पे औरतों की तरह नौकरानी पना किया है, तो तूने दी है, तूने दी तो कोई एहसान नहीं किए तूने, ठीक है। तो तू ये दे के जो कमेंट आए बोल के जो तू लोगों को जताने की कोशिश कर रही है ना कि मैंने दी हूँ तो एहसान कुछ भी नहीं किए, इतना तूने दी है ना उससे डबल टिबल तो वो बंदा तेरे घर में टॉयलेट साफ करके गया है, तेरे बच्चों की नौकरी करके गया है, तेरा किचन संभाल के गया है, ठीक है। तो दिए तो कोई एहसान नहीं किए। अगर तुझे करना ही है ना तो ऐसे की मदद कर जिससे तू काम बिना निकलवाए मदद करे, ठीक है। जैसे कि तेरा भाई नदीम हो गया ना, उसके बच्चे को ज़रूरत है, उसकी मदद करके दिखा, उसके बच्चे की इलाज करवा के दिखा, तब मानेंगे। ये सब दिखावा करके और फिर बाद में बोल के बताना, ये सब तो तू रहने दे। तेरी चालबाजी ना बहुत अच्छे से समझ आती है। इसने अपने ससुर को लेके भी, जैसे कि मैंने एक दो वीडियो में कहा ना कि इतनी ज़्यादा इसको बड़ों की रिस्पेक्ट रहती, इतनी ज़्यादा इसको बड़ों की दुआओं की ज़रूरत रहती, तो ये अपने ससुर को क्यों नहीं रखी। तो कह रही है कि ससुर आज जाके इतने दिन के बाद में उस चीज़ का जवाब दे रही है कि ससुर हमारे साथ में रहना पसंद नहीं करते, हमारे साथ मतलब कराची में रहना पसंद नहीं करते, उनको गांव में मज़ा आता है, वो गांव में रहते हैं। लेकिन मैं यहाँ बैठे बैठे उनका मंगने से पहले ही उनकी हर एक चीज़ को, हर एक ज़रूरत को पूरी करती हूँ। अगर ये बात सच होती ना सितारा, तो अब्बू को इंसाफ दो वाला नाटक ना करती तू, ठीक है। वहाँ पे क्या बातें हुई थी, तेरे खुद के जेठ ने क्या कहा था कि इतना ही अब्बू की पड़ी है तो रूम खोल के दे दो अब्बू को एक। तूने क्या कहा था, चाबी तो हमने लाए नहीं है रूम की, चाबी तो उधर ही है, वो चाहे तो खोल के यूज़ करे। लेकिन तेरे ही गोंचू के वीडियो में फिर वो बात पकड़ी भी गई थी कि गोंचू ने कहा था चाबी मेरे पास है, मतलब कराची में चाबी है। तो तू ये जो झूठ बोलती है ना कि मैं बड़ों का पूरा कर रही हूँ, मैं बड़ी अच्छी हूँ, मैं सबकी रिस्पेक्ट करती हूँ और मैं मेरे ससुर को संभाल रही हूँ, उनके लिए मैं बहुत कुछ कर रही हूँ, तो वो सारों को पता है कि तू क्या कर रही है। यहाँ तक कि तूने तेरे ससुर को घर से निकाल के वो रूम को भी लॉक करके आई है, एक नहीं दो नहीं तीनों चारों रूम को तू लॉक करके चाबी कराची लेकर आई है। तेरे ससुर को तूने घर से निकलवा दिया है, बल्कि ना कि तूने ससुर को हर एक चीज़ देती है, ठीक है। वो जो राबिया कहानी है ना, ज़्यादातर तेरे ससुर वहाँ रहते हैं, क्यों? क्योंकि उनका रहने का ठिकाना नहीं है, ठीक है। और जो दूसरी है, क्या नाम है इसके जेठ का, खालिद भाई, उनके इधर रहते हैं। और तीसरे फिर यहाँ पे जो बाजू में है मदनी, वहाँ पे रहते हैं, लेकिन तेरे घर पे नहीं रहते। क्यों? क्योंकि तू रूम लॉक करके आई है ना, उनको घर में से निकाल के रूम लॉक करके आई है। और गोचू ने एक बार ढोंग करा था, झूठ बोला था कि मैं जा रहा हूँ पैसे लगाने के लिए, और पैसे लगा के फिर हम लोग है ना दुबई के लिए निकलेंगे। फिर बाद में राबिया कानी ने बताया था कि अब्बू को तो पता ही नहीं था कि ये लोग दुबई गए हुए हैं। अब्बू तो सोच रहे थे कराची जाके आते हैं। अब्बू मेरे घर पे आए थे, कह रहे थे कि कराची ले चलो मुझे, तो हमने बताया वो लोग घर पे ही नहीं है। इस तरह की ये रिस्पेक्ट करती है अपने ससुर की, और यहाँ पे आके इतनी अच्छी बनने की कोशिश कर रही है, बता रही है सबको कि मैं बहुत अच्छी हूँ। तो तू कितनी अच्छी है ना, हमें सारा कुछ पता है, बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, पिटारा झूठ का, ठीक है। अपने चैनल के लिए अपने सेकेंड अब्बू को, मतलब थर्ड है ना, हाँ थर्ड अब्बू को इतना चाट रही है। जब लोग उंगली उठा रहे हैं तो ये लेकर आ गई झूठ झूठ बातें कि मैं मेरे ससुर को भी बहुत देखती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ, बहुत उनका पूरा करती हूँ और बदले में मुझे दुआएं चाहिए। तो रहने दे झूठी कहीं की, तू तेरे ससुर को कितना जलील करती है और कितनी बेइज्जती करती है और एक एक रुपए के लिए मोहताज करके रखती है ना, वो सारा कुछ हमको पता है। और तू जैसा कर रही है ना, सेम तुझे तेरी औलाद वैसा ही देंगी। और ये जो तू अपने जो अब्बू को इतना चाट रही है ना, ये वो जता रही है कि मैं बहुत अच्छी बेटी हूँ, मैं बड़ों की बड़ी इज्जत करती हूँ, तो तू उनके लिए भी क्यों इतना कर रही है वो भी पता है, सिर्फ और सिर्फ अपने चैनल चमकाने के लिए। तो इतना खुश हो के उछल रहे हैं ना, बहुत जल्द उनको तेरी औकात पता चल जाएंगी। वैसे तो उनको पता है तेरी औकात, लेकिन तू अभी वापस से अपनी औकात पे आने वाली है ना, वो चीज़ उनको बहुत जल्द पता चल जाएंगी। जब तू उनको रफा दफा कर देंगी ना, तो उनको पता चल जाएगा कि ये नहीं सुधरने वाली, ये जैसी थी ना कुत्ते की दुम टेढ़ी, वैसी की वैसी है, ठीक है। तो ये ढोंग धतूरे बंद कर, तेरी असलियत ना तेरे यही माँ बाप बाहर लेकर आएंगे और दुनिया को भी दिखाएंगे। भले मुंह से बोले ना बोले, जो उनके करता धरता रहेंगे ना, उनकी करनी रहेंगी ना, उससे खुद ही पता चल जाएगा। तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।